हुआ है आप आप कि नमस्कार करेवी जैर थे हम उसाथ यह मैं सवरोफान एक बार फिर से आपका मैच्ज के सेसं में सौगत करता हूँ जिसमें हम चर्चा कर रहे थे क्लास एड़्स की लेनियर उकेशन इन वर्न वैरिएबल यह आपका पार्ट नमबर सिक्स है और इसमें हम जारी रखेंगे अपने अच्छे-च्छे कोश्चन तो कोश्चन से तक पिछले वीडियो में हो चुका है ज कोश्चन से न्बर 7 क्या है ध्यान से देख़िये हैं इसे फाइव टाइब्स पाईब्स आं लूंबर हाइव उध सीन सिक्स्टी बाई फाईफ पाईव फाईफान बोटींगे क्या कहता है से सौ्छन को को सॉल्व करने कित्वे पहलें को क्या करना ध्यान से पढ़ना चा देखो कोई नंबर है जिसका पांच गुना करने पे वो 60 से 5 बड़ा है कितना बड़ा है 60 से 5 बड़ा है तो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं कोई नंबर हमारे पास है हमारे पास कोई नंबर है कौन सा नंबर यह नहीं पता है वो नंबर कैसा है जिसका 5 गुना किया जाए वो 60 से 5 बड़ा है तो चलिए हम करते हैं तो सबसे पहले करेंगे हम मान लेंगे नंबर को X हमने नंबर को क्या मान लिया जो भी नंबर है वो अभी पता नहीं है तो जो चीज पता नहीं रहती है उसको हम X मान लेते हैं जब हम नंबर को X मान लिये तो उसका 5 टाइमज करेंगे तो 5 X हो जाएगा देखो 5 times number x है तो so 5 times of a number 5 times of a number 5 times number मतलब 5x है तो 5x हो गया है यह 5 गुना होगा आप देखो according to question according to question लिख लेना आप लोग according to question जो हमारा question कह रहा है उसके हिसाब से अब चलेंगे ना तो according to question question क्या कह रहा है आपका 5 times of a number मतलब जो 5 times number है 5x है जो वो क्या है exceed है 60 से वो किसके बराबर है 60 से कितना exceed है 5 मतलब 60 से 5 बड़ा है तो 5 add कर दो तेखो 5 बड़ा है 60 से तो वो उस number 60 से 5 बड़ा है तो 60 में हमने 5 को add कर दिया ठीक है तो हमारा कुछ ऐसा equation बन जा रहा है अब जब हम इसको solve करेंगे x की value जो आएगी वही हमारा number हो जाएगा चलिए इसको solve कैसे करते हैं बहुत easy है 5 x है 60 प्लस 5 65 होगे आपका और x की value यहां से find कर सकते हो यहां पर multiply है उधर चला जाएगा आपका divide में तो यह आपका 5 x 5 x 5 x 3 x 15 तो x की value 13 आ गई और यही आपका answer है नंबर यही है यही जो x की value आपकी आई है वही हमारा number है तो इसी का 5 x आप करोगे तो जो है वह 60 x 5 बड़ा दिखेगा चलिए यह question बहुत easy था अब चलते हैं question number 8 पे 8 वाला question देखेंगे वह क्या है यह भी बहुत खत्रम सा question है देखिएगा इसको इना class है आपा 52 इना class आफा 52 स्टूडेंट्स एक कोई class है और कौन सी class है यह हमको नहीं पता बात करते हैं class 8 की ही तो class 8 की बात चल रही तो 8 की मान लों आपके class 8 में 52 स्टूडेंट्स है 52 विद्धिया ची है दा नंबर of boys is 3 by 4 of the total मतलब जो boys की संख्या है जो boys की संख्या है वो कितनी है जो total number है उसका मतलब 52 का 3 by 4 है जो total number of boys है वो 3 by 4 है तो हम इसको कैसे करेंगे तो क्या कहा है boys की संख्या बताओ भाई यह easy है यह linear equation का इसमें linear equation में डाल दी हैं लेकिन यह linear equation में रखने लाए question ही नहीं बहुत easy है तो चलिए तो इसको क्या करेंगे simple करिएगा total student total number of students students कितना है 52 है total number of students कितना है 52 है और फिर the number of boys the number of boys boys की संख्या कितनी है 3 by 4 of total मतलब इसका 3 by 4 of total तो boys की number को हम माल लेंगे x let the number of let the number of boys be x तो x की value कितनी है x की value कितनी है according to question according to question हम एती क्यों लिखेंगे आप लोग पूरा लिखिएगा according to question क्या है जो boys की संख्या है वो 52 का मतलब total number हमारे पास 52 है ना उसका कितना कितना है 3 by 4 3 by 4 है मतलब 3 by 4 का multiply करा दो ठीक है ऐसे question में 3 by 4 का आप multiply करा दो यह आपका आपका आजाएगा अगर हाप बोला तो 1 by 2 का वो अपना समझदार हो और जिनको भाई basic से पढ़ना अच्छे से जानना हो पीछे जाके देख सकता है अब 4 का divide जब करेंगे हम 4 वन जा 4 4 वन जा 4, 4, 3, 12 मतलब 13 आजाएगा तो यह x की value यहां से कितनी आएगी x की value 13 multiply 3 13 multiply 3 और x की value final जो हमारे total number of boys है वो आपका आजाएगा 39 number of boys number of boys equals to 39 हमारे जो boys है 52 के class में 52 total class थी total students है जिसमें से 39 boys है तो ऐसे हम कर सकते हैं तो चलिए अब question number 9 पे चलते हैं question number 9 है वो भी easy है देखिएगा इसको थोड़ा यह दोनों question तो बहुत खतम से थे कुछ नहीं था इसमें तो चलिए question number 9 पढ़ते हैं 15 year letter letter means पहले की बाद ego means पहले जब ego आएगा तो उसको मतलब बीच चुका है 15 साल पहले की बाद होरी लेकिन letter means बाद मतलब जो आने वाला जो आने वाला है देखों 15 year letter 15 year के बाद a man will be two times as old as the he was 15 year ego देखों यह दो चीज कह रहा है दोनों का मतलब समझीगा इस line को इस sentence का मतलब सुनिएगा 15 year letter 15 साल के बाद a man will be two times एक आदमी है कोई व्यक्ती है वो two times हो जाएगा किसके two times old as he was 15 year ago जितना की वो 15 साल पहले था जितनी उसकी 15 साल पहले एज थी उसकी दोग न हो जाएगा 15 साल बाद ठीक है तो how is old he now तो अभी उसकी उम्र क्या है देखों कोई आदमी है उसकी एज जो है 15 साल बाद 15 साल बाद क्या हो जाएगा two times हो जाएगा 15 साल पहले की उम्र से तो उससे हम present is कैसे निकालेंगे आज की date कैसे निकालेंगे आज की उम्र उसके पता करेंगे तो माल लो let let the present present is of man man की बात की है न हाँ man की man की present age क्या माल लिया है अब देखो 15 एयर लेटर so age of 15 year लेटर 15 साल बाद की age उसकी क्या होगी अभी की उम्र एक्स एयर है तो 15 साल बाद उसकी age कितनी है होगी आपकी जो उम्र अभी है 15 साल बाद आपकी उम्र 15 बढ़ जाएगी न तो उसकी भी बढ़ेगी भाई x प्लस 15 15 एयर लेटर उसकी age x प्लस 15 हो जानी है ठीक है यह simple सा concept था अब बात करेंगे दूसरा क्या बोला है 15 एयर अगो 2 टाइमस हो जाता है तो अभी टू टाइमस को छोड़ेंगे तो age of man 15 एयर एगो 15 एयर एगो इसकी 15 साल पहली उम्र क्या थी x माइनस 15 अब देखो दोनों उम्र आ गई प्रजेंट आ गई यह 15 साल बात किये यह 15 साल पहले किये तो हम question में क्या कह रहा है according to question चलेंगे according to question आप लोग copy में लिखिये और हम यहाँ पे लिखेंगे 80 को ठीक है तो question क्या कह रहा है दोनों की तुलना कह रहा है जो 15 साल बाद उम्र होगी जो 15 साल बाद उम्र होगी x प्लस 15 15 साल बाद उम्र क्या होगी x प्लस 15 15 year later वो क्या होगी 15 year later a man will be 2 times आदमी की उम्र जो है वो दोगनी हो जाएगी 15 साल पहले की उम्र की 15 year ago इसकी दोगनी हो जाएगी तो हम 2 times कर दे 2 times किसको कर दे इसको मतलब 2 times दोगनी का मतलब 2 से multiply ये जो इसकी age है x माइनस 15 उसमें जो आपकी 15 साल पहले की age थी उसमें 2 हम multiply करा देंगे तो ये equal आ जाएगी 15 साल बाद जो उम्र होगी उसको जो है equal करेंगे किस से 15 साल पहले की उम्र की दोगनी उम्र से 15 साल पहले की उम्र की दोगनी उम्र से तो according to question जो है question में यही कहा गया था तो हमने इसको statement से equation बना लिया अब हम equation को solve करके x की value आसानी से find कर सकते है कैसे हम solve करेंगे इसे ध्यान से देखिएगा हाँ चलिए इसको ध्यान से देखिएगा कैसे solve करोगे आप लोग पहले bracket open कर लो x plus 15 x plus 15 equals to 2x minus 30 ठीका x plus 15 equals to 2 से multiply हुआ हो गया अब देखो transpose करोगे इधर आएगा तो यह minus का आपका 2x हो जाएगा minus का 2x हो जाएगा यह minus का 30 है ही और यह plus है इधर जाएगा minus हो जाएगा minus 15 अब जब add करोगे यहाँ पर plus minus minus और minus का symbol होगा minus x और यह आपका minus 45 हो जाएगा minus 45 हो जाएगा और x की value यहाँ से क्या जाएगी x की value final 45 आ जाईगी और ये उम्र क्या है ये आपकी present age है यही present age को हमने x माना था तो वो अभी कितने साल का है 45 साल का यही आपका final answer हो गई ठीक है यही जो 45 साल उसकी उम्र है यही इसकी final age हो गई ठीक है x की value जो थी हमने माना था वही आपकी present age हो गई चलिए तो यह present age जो x है उसी को 45 उसकी value आ गई यही आपकी present age हो गई तो चलिए हम चलते हैं अगले question में question number आपका 7 हो गया 8 हो गया 9 हो गया अब 10 की बात करेंगे 10 की बात करेंगे तो इसको भी देख लीजिएगा एक बार खुद से पढ़िए तब तक हम रेज कर रहे हैं उसके बाद हम पढ़ते हैं question को उसके बाद हम देखते हैं चलिए हाँ तो question number 10 है उसका solution कैसे करेंगे हम देखिएगा उसको question number 10 the sum of three consecutive word number example में कराया हूँ खुद से कर सकते हो इस 63 find them example में कराया हूँ तो इसे थोड़ा जल्दी करूँगा चलिए solution यह का होथा है 10 है the let the three consecutive number consecutive number हम consecutive number को क्या मानेंगे क्या मानते हैं 2x plus 1 3 की बात किया है न 2x plus 1 यह first consecutive number है ठीक है ऐसे नहीं लिखो आप let the three consecutive number first 1st क्या है 2x plus 1 2nd 2x plus 3 3rd थर्ड हमारी क्या रहेगी 2x plus 5 देखो यह तीन लगातार consecutive odd number है देखो तीन लगातार देखो पहले 2x plus 1 माना क्यों माना एक्स प्लस 1 मानते हैं अगर हम x plus 1 मानते हैं तो एक्स की वैलू यहां से वन फूट करने पर आपका टू आ जाता तो यह इवेन हो जाता तो हम x plus 1 मान के नहीं चलेंगे और लगातार तीन की बात की है तो पहला जो है और नमर फिर वन के बाट 3 3 के बाद 4 4 के बाद 7 अगर आप चाहो तो 4 भी निकाल सकते हो लेकिन आप से कोश्चन में 3 ही पूछा तो according to question हमारे question के अनुसार आप लोग according to question लिखिएगा मैं लिख रहा हूं चलो तो question के अनुसार क्या कि कहा है सम इसका करने पर 63 आ रहा है तो आप सम कर दो तीनों का सम कर दो 2 x plus 1 और फिर प्लस का बीच में सिम्बल लगा दो 2 x plus 1 plus 2 x plus 3 plus 2 x plus 5 यह हमारा तीनों का सम किसके बरावर है 63 है अब इसको क्या करो अब इसको solve कर दो इसको solve कर दो गया जाएगा 2 x plus 1 चलिए 2 x plus 1 और फिर प्लस 2 x plus 1 3 plus 2 x plus 5 तीनों का सम 63 के बरावर है अब देखो 2 x plus 2 x plus 2 x यह तीनों को add करोगे तो आपका आ जाएगा 6 x 1 plus 3 4 4 plus 5 9 6 x plus 9 equals to 63 यह देखो 63 के बरावर हो गया अब यहां से 6 x की value आप निकाल लो तो 6 x की value कितनी है 63 minus 9 और यह किसके बरावर होगा यह किसके बरावर होगा आपका 63 minus 9 किसके बरावर होगा यह आपका हो जगा 50 हां 52 52 के बरावर होगा यह 52 के बरावर होगा अब क्या अब देखो 6 को उधर transpose करोगे तो यह x की value आ जाएगी 36 को उधर ट्रांस्पोस करोगे 52 अपान 6 ठीक हम 52 अपान 6 तो आप डिवाइड करोगे चलो देखते हैं यह सही सब्ट्रेक्ट हुआ ना 63 आया है और 63 में से अगर हम 9 को सब्ट्रेक्ट करते हैं तो आपका 10 को करेंगे तो यह हो जाएगा 53 और हाँ सही है तो आप इसे डिवाइड करोगे 2 3 जा 6 2 2 जा 4 2 6 जा 12 ठीक है 3 1 जा 3 कुस तो गड़बड है यहाँ पर कुस तो गड़बड दिख रहा है हमको एक नट फिर से हम चेक करते हैं क्यों यह डिवाइड नहीं हो रहा पूरी तरीके से अगर हम बात करें क्यों यह डिवाइड नही होगा ठीक है देखते हैं 54 54 आएगा भाई हां हां 54 आएगा 54 आएगा यह तभी तो कह रहूं एक बिनिट 63-9 54 आएगा 54 चलो यह आपका 54 आएगा अब देखो 54 आएगा आपका 54 आएगा तो उसमें उसको क्या करेंगे हम उसको क्या करेंगे हम यहाँ पे 6 54 ऐसे लिखेंगे यह वाला 6 ट्रांस्पोस करके इधर लाएं आपका जो है 54 अपान 6 हो गया 54 अपान 6 हो गया अब इसको डिवाइड हम करेंगे 64 को डिवाइड करेंगे 6 9 जा 54 ठीक है और X की वैलू आपकी क्या आ गई यह एक्स की वैलू आ गई आपकी 9 यह एक्स की वैलू है तो हम फस्ट कॉंस की यूटिब नंबर की बात करें तो first number आपका क्या होगा यहाँ पे देखते हैं first number first number first number क्या है आपका 2x plus 1 है और यहाँ पे x के place पे 9 रखेंगे 2 into 9 plus 1 यह आपका होगा 19 और second number की बात करें second number की 2x plus 3 यह आपका क्या हो जाएगा 2 into 9 plus 3 यह आपका क्या होगा यह आपका 21 third number की बात करें अगर third number की बात करें 2x plus 5 तो यह 2 into 9 plus 5 यह किसके बराबर हो गया है 23 तो हमारी एक number आ गई 19 दूसरा 21 और तीसरा 23 तो यह SM 3 तीनों और नमबर को 3 consecutive और नमबर का पता ऐसे लगाते हैं तो चलिए जो हमारा 11 question number है question number 11 उसको भी देखेंगे हम इसको भी देखेंगे तो चलिए थोड़ा नया type का question दिख रहा है easy है बिलकुल easy है तो question number 11 आप देखेंगा इससे देहां से एक मिनट चलिए question number 11 पढ़ो आप लोग पढ़ो हम भी पढ़ो है चलिए question number 11 क्या आपका the numerators the numerator of a fraction is six less than the denominator if three is added to the numerator fraction is equal to two upon three two third second third बोलो इसे two third what is the original fraction equal to समझ में हा कुछ चलो हम बताते हैं एक कोई भिन है एक कोई fraction है जिसका numerator की बात कर रहा है वो क्या है numerator जिसका numerator six कम है किससे denominator से एक कोई fraction है fraction क्या होता है fraction का form होता है a upon b और यह आपका क्या होता है यह होता आपका numerator numerator, और यह क्या होता आपका, उल्टा कर दिए, यह जो A है आपका, A है हो वो होता numerator, और B है denominator, D denominator, ठीका, A numerator है, B denominator है, ठीका, चलो, यह numerator denominator की बात कर लिए अब हमारा question easy हो जाएगा आप जैसे question कह रहा है वैसे हम equation form कर लेंगे तो हम क्या किसकी तुन्ना कर रहा है numerator की denominator से the numerator of fraction is less than the denominator जो numerator fraction का वो denominator से कितना कम है six कम है किस से कम है denominator को तो हम denominator को मान लेंगे एक्स क्या मानेंगे denominator को हम denominator को मान लेंगे एक्स लेट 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 दा दिनुमिनेटर of the fraction fraction b x हमने fraction के denominator को क्या मान लिया एक्स मान लिया जब तो हमारा numerator क्या हो जागा जब denominator हमारा x हो गया denominator पता चल गया अगर उसमें से कितना कम है 6 कम है ना डिनोमिनेटर से कितना कम है 6 तो सो नियूमरेटर नियूमरेटर अप्दा फ्रेक्शन फ्रेक्शन का नियूमरेटर कितना होगा x-6 6 कम है य डिनोमिनेटर यह आपका x हो गया और यह x से 6 कम कितना है आपका नियूमरेटर चलो नियूमरेटर x से आपका 6 कम है तो if 3 is added to the numerator अगर हम नियूमरेटर में 3 add कर दें तो फ्रेक्शन is equal to 2 upon 3 तो हमारा फ्रेक्शन क्या हो जाएगा 2 upon 3 हो जाएगा तो चलो हम क्या कर दें अगर हम देखो according to question लिखो according to question हम question के अनुसार चलेंगे क्या है question में अगर देखो fraction हमारा क्या हो रहा है पहले हम तो fraction लिख लें fraction की बात क्या हो रही है इसमें numerator क्या है आपका numerator x-6 है x-6 numerator हो गया denominator क्या है आपका denominator नीचे होता है तो एक्स है ठीक है तो फिर according to question चलो देखते है question में क्या कह रहा है इप 3 is added the numerator अगर हम numerator में 3 add कर दें तो चलो 3 add कर देंगे तो क्या होगा हमारे साथ तो क्या होगा Now fraction is equal to two upon three तो यह fraction किसके बराबर हो जाएगा टू अप यह बनेगा ओरिजिनल वाला fraction उसी को हम निकल लेंगे तो चलो देखते हैं x की वेलू क्या आती यहां से यहां से x की वेलू क्याöß guid NE इसका आप क्या करो cross multiply कराओ इसके साथ पहले इसे solve कर लो चलो इसको solve करोगे x-6 plus 3 upon x equals to 2 upon 3 अब इसको solve करोगे तो कितना जाएगा आपका x-3 upon x equals to 2 upon 3 अब जब cross multiply कराओगे यहाँ पर इसके साथ इसका इसके साथ तो आपका cross multiply होने के बाद यह ऐसा कुछ हो जाएगा आपका 3 का multiply होगा 3 का multiply किसके साथ होगा x-3 के साथ यह किसके बराबर होगा 2x के साथ चलो यह होगा आपका अब अगर हम बात करें आगे इसको solve करें तो 3x-9 3x-9 equals to 2x यह 3x-9 किसके बराबर हो जाएगा अब इसको हम solve करेंगे transpose कर लेंगे 3x इसके साथ 2x वाले term को लेंगे और यहां पर इसको transpose करके इधर ले जाएगे तो x की value यहां से क्या जाएगी x equals to कितना जाएगा ना है यह हमारा क्या गया यह x क्या है हमारा यह हमारा denominator है तो numerator क्या होगा तो यहां से denominator denominator x है यह किसके बरावर है 9 numerator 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 कितना है x minus 6 यह कितना हुआ 9 minus 6 x minus 6 9 minus 6 और 9 minus 6 means कितना 3 यह आपका 3 हो गया तो original fraction हमारा जो होगा original fraction यही question में पूछा न original fraction क्या होगा original fraction क्या होता है denominator numerator अपार denominator मतलब x minus 6 अपान x यह किसके बरावर होगा 3 upon 9 और इसकी वैलू क्या होगी 3 1 जा 3 3 3 जा 9 इसकी final value जो होगी हम यहां पे लिखते है इसकी final value जो होगी आपकी 1 upon 3 x की वैलू यह इसका जो original fraction होगा वो क्या होगा 1 upon 3 यही final answer होगा यही final answer होगा क्या 1 upon 3 यही fraction था हमने कुछ नहीं किया simple simple क्या किया denominator को x माना और फिर question में जो कहा था numerator numerator denominator से 6 कम है तो x में से 6 को minus कर दिया फिर question के अनुसार जो question हमारा कह रहा था उसके हिसाब से हमने numerator में 3 add कर दिया तो और उसको बराबर कर दिया था जैसा कि कहा गया था हमसे किसके बराबर है 2 upon 3 के तो चलिए इसको यह हमारा equation बन गया यहांसे x की value आ गई x की value मतलब denominator denominator कि क्या था x था x equals to 9 और numerator क्या था denominator अपन डिनोमिनिटर मतलब 6 x minus 6 upon x 3 upon 9 और यह 1 upon 3 यह आपका original fraction आ गया चलिए तो आज की class में बस इतना ही यह फांची question रहेगा तो अगले part में फिर चर्चार करेंगे इससे जुड़े अगले question की तो तब तक के लिए जय हिन जय भारत